नमस्कार, VKB NEWS के खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। प्रदेश में कोरोना की कम होते रफ्तार को देखते हुए सरकार अब पूरी तरह अनलॉक के मूड में है। वहीं मुंबई के भायखला महिला जेल में सैंतीस महिला कैदियों और जेल में रहने वाले छह बच्चों को कोरोना संक्रमित पाया गया है। पिछले दस दिनों में जांच के दौरान इनके कोरोना संक्रमित होने की पुष्टि हुई है। इस मामले ने प्रशासन की नींद उड़ा दी है। नींद राकांपा की भी उड़ी है, क्योंकि शिवसेना सांसद संजय राउत ने संकेत दिए हैं कि उपमुख्यमंत्री अजित पवार पुणे में शिवसेना के पदाधिकारियों को नाराज न करें, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी। राउत ने कहा कि महाराष्ट्र में शिवसेना की सत्ता है और पुणे में शिवसेना के पदाधिकारियों की कोई सुनवाई न होने की शिकायत है। ऐसा कैसे चलेगा? शिकायत एक rape पीड़िता की भी थाने पहुंची है। मुंबई में कांदिवली की रहने वाली एक युवती ने लखनऊ में मानस विहार इंदिरा नगर के रहने वाले दिव्यांश तिवारी उर्फ राजेंद्र पंडित के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई है। एफआईआर के मुताबिक करीब दो साल पहले युवती की सोशल मीडिया पर दिव्यांश तिवारी से दोस्ती हुई थी, जहां से में लेकर आरोपी ने उसके साथ दुष्कर्म किया, कमाई के पैसे छीन लिए और अब वह गर्भवती भी है। इस बीच भारतीय जनता पार्टी के महासचिव सीटी रवि ने महाराष्ट्र की उद्धव ठाकरे सरकार पर जोरदार हमला बोला है। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र की शिवसेना नेतृत्व वाली महाविकास आघाड़ी सरकार लंबे समय तक नहीं चलेगी, क्योंकि तीनों सत्तारूढ़ दलों का डीएनए अलग-अलग है। अच्छी खबर यह है कि पुणे में सहकारिता यूनिवर्सिटी की वकालत तेज हो गई है। महाराष्ट्र राज्य सहकार परिषद के अध्यक्ष राज्य मंत्री विद्याधर अनास्कर ने केंद्रीय सहकारिता मंत्री अमित शाह को भेजे प्रस्ताव में इसका जिक्र किया है। आइए प्रदेश के इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानते हैं।
मुंबई के भायखला महिला जेल में सैंतीस महिला कैदियों और जेल में रहने वाले छह बच्चों को कोरोना संक्रमित पाया गया है। पिछले दस दिनों में जांच के दौरान इनके कोरोना संक्रमित होने की पुष्टि हुई है। आधिकारिक जानकारी के अनुसार 17 सितंबर को तीन कैदियों की तबीयत खराब होने के बाद उनकी जांच की गई तो कोरोना संक्रमण की पुष्टि हुई। इसके बाद उनके संपर्क में आए सभी लोगों की जांच की गई और रविवार तक तिरालीस लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई है। इनमें से ज्यादातर को इलाज के लिए क्वारंटाइन सेंटर में रखा गया है, जहां उनकी हालत स्थिर बताई जा रही है। एक गर्भवती महिला कैदी को कोरोना संक्रमित पाए जाने के बाद एहतियातन जीटी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बता दें कि इसी जेल में एल्गार परिषद मामले में आरोपी सुधा भारद्वाज, ज्योति जगताप, शोमा से बेटी शीना बोरा की हत्या के आरोप में गिरफ्तार इंद्रानी मुखर्जी, यस बैंक घोटाले के आरोपी राणा कपूर की पत्नी और बेटी अभी बंद है। जेल अधिकारियों के मुताबिक इनकी भी जांच कराई गई थी और सभी की रिपोर्ट नेगेटिव आई है।
शिवसेना सांसद संजय राउत ने कहा कि उप मुख्यमंत्री अजित पवार पुणे में शिवसेना के पदाधिकारियों को नाराज न करें, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। राउत ने कहा कि महाराष्ट्र में शिवसेना की सत्ता है। शिवसेना पक्ष प्रमुख उद्धव ठाकरे राज्य के मुख्यमंत्री हैं, फिर भी पुणे में शिवसेना के पदाधिकारियों की हमारी कोई सुनवाई न होने की शिकायत रहती है। ऐसे कैसे चलेगा? राउत ने कहा कि उप मुख्यमंत्री अजित पुणे के पालक मंत्री हैं, वे मुख्यमंत्री का कहा मानते हैं, इसलिए हम लोग उनसे कहेंगे कि आप हमारे लोगों की सुनेंगे तो अच्छा होगा। हमारे लोगों को नाराज न करिए, हम लोगों को एक साथ में काम करना है। अगर वे नहीं सुनते हैं तो ठीक है। इसी दौरान राउत ने शिवसेना के पदाधिकारियों को नगर निकायों के चुनाव में अकेले लड़ने के लिए तैयार रहने को भी कहा है। उन्होंने कहा कि नगर निकाय चुनावों में सभी सीटों पर लड़ने की तैयारी करें। यदि राकांपा और कांग्रेस गठबंधन के लिए तैयार हुई तो शिवसेना सम्मान के साथ गठबंधन की कोशिश करेगी। अगर दोनों दल गठजोड़ के लिए तैयार नहीं हुए तो शिवसेना अकेले मैदान में उतरेगी। मुंबई में कांदिवली की रहने वाली एक युवती ने लखनऊ में मानस विहार इंदिरा नगर के रहने वाले दिव्यांश तिवारी उर्फ राजेंद्र पंडित पर rape की एफआईआर दर्ज कराई है। एफआईआर के मुताबिक करीब दो साल पहले युवती की सोशल मीडिया पर दिव्यांश तिवारी से दोस्ती हुई थी। तब दिव्यांश तिवारी ने खुद को एक बड़ा कारोबारी और प्रोडक्शन हाउस का मालिक बताया था। ये भी कहा था कि वह एक फिल्म बनाने जा रहा है। इसके बाद दोनों में दोस्ती बढ़ी तो मुंबई की ये युवती लखनऊ आई और दिव्यांश के साथ लिव इन में रहने लगी। इस दौरान वह गर्भवती हो गई। जब उसने दिव्यांश को ये बात बताई तो उसने जबरन गर्भपात करा दिया। आरोप है कि इसके बाद भी दिव्यांश युवती का शारीरिक शोषण करता रहा। पीड़ित युवती ने अपने यूट्यूब पर डाले गए अपने तमाम वीडियो के जरिए पिछले कुछ सालों में करीब 25 लाख रुपए कमाए थे। आरोप है कि उसमें से 20 लाख रुपए दिव्यांशु ने उससे फिल्म बनाने के नाम पर ले लिए। कुछ समय बीतने के बावजूद भी जब फिल्म बनाने का काम शुरू नहीं हुआ तो युवती ने दिव्यांश से पैसे को लेकर बातचीत की। युवती का आरोप है कि इसके बाद दिव्यांश ने उसके साथ मारपीट की और धमकाया, जिसके बाद युवती मुंबई चली गई। मुंबई में युवती ने एक बच्चे को जन्म दिया। युवती का आरोप है कि दिव्यांशु बच्चे को अपनाने को तैयार नहीं है। अब युवती ने इंदिरा नगर कोतवाली में एफआईआर दर्ज करवाई है। भारतीय जनता पार्टी के महासचिव सीटी रवि ने महाराष्ट्र की उद्धव ठाकरे सरकार पर जोरदार हमला बोला है। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र की शिवसेना नेतृत्व वाली महाविकास आघाड़ी सरकार लंबे समय तक नहीं चलेगी, क्योंकि तीनों सत्तारूढ़ दलों का डीएनए अलग-अलग है। उन्होंने ये भी दावा किया है कि राज्यों में लोगों की भावनाएं एमवीए सरकार के खिलाफ है। महाराष्ट्र के भ्रमण के दौरान मैंने महसूस किया कि माहौल एमवीए सरकार के खिलाफ है। उन्होंने कहा कि लोकतंत्र में लोग निर्णय करते हैं, आगामी दिनों में इस पर वे ही फैसला करेंगे। रवि ने शिवसेना पर धोखाबाजी का आरोप लगाया और कहा कि शिवसेना ने 2019 के विधानसभा चुनाव के बाद भाजपा से अपना गठबंधन तोड़ लिया था और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी तथा कांग्रेस के साथ मिलकर सरकार बना ली थी। शिवसेना ने बीजेपी को धोखा दिया और एमवीए सरकार बनाने के लिए कांग्रेस और एनसीपी से हाथ मिला लिया। ये लोकतंत्र पर सीधा अटैक था। राज्य की जनता ने भाजपा शिवसेना को प्रदेश की सत्ता सौंपी थी। जनादेश का उल्लंघन किया गया।
सहकारिता में आगे रहने के कारण महाराष्ट्र इसकी शिक्षा का मायका होने की वजह से पुणे में सहकारिता यूनिवर्सिटी होनी चाहिए। ये प्रस्ताव महाराष्ट्र राज्य सहकार परिषद के अध्यक्ष राज्य मंत्री विद्याधर अनास्कर ने केंद्रीय सहकारिता मंत्री अमित शाह को भेजा है। दिल्ली में 25 सितंबर को देश का पहला राष्ट्रीय सहकार सम्मेलन शनिवार को संपन्न हुआ। इस राष्ट्रीय सहकार परिषद में केंद्रीय सहकारिता मंत्री अमित शाह ने देश में सहकार यूनिवर्सिटी की स्थापना की महत्वपूर्ण घोषणा की। इस घोषणा का राज्य के सहकार क्षेत्र में स्वागत किया जा रहा है। हालांकि इससे पहले देश में पहले सहकार यूनिवर्सिटी महाराष्ट्र में शुरू करने का पहला प्रस्ताव अनास्कर ने 2014 में राज्य सरकार को भेजा था। इसके बाद फिर से 2017 में तत्कालीन सहकार मंत्री सुभाष देसाई की सिफारिश से इसे राज्य सरकार के पास भेजा गया था। तत्कालीन मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने इसे सैद्धांतिक रूप से मंजूर कर लिया था। राज्य सहकारी बैंक ने इसके लिए पहल करते हुए भू विकास बैंक की मार्केट यार्ड परिसर में जमीन 25 करोड़ रुपए में खरीदी थी, लेकिन दुर्भाग्य से संबंधित मामले के मुंबई हाई कोर्ट में पहुंच जाने से सहकार यूनिवर्सिटी के कॉन्सेप्ट को अमली जामा नहीं पहनाया जा सका।
केंद्र के तीन कृषि कानूनों के विरोध में किसानों का भारत बंद आंदोलन शुरू है। उनकी योजना अलग-अलग हाईवे पर चक्का जाम करने और रेलवे लाइन अवरुद्ध करने की है। भारत बंद को कांग्रेस लेफ्ट पार्टियां, आरजेडी, बीएसपी और एसपी सहित देश की लगभग हर विपक्षी पार्टी ने समर्थन देने का ऐलान पहले ही कर दिया है। देश भर से मिल रही जानकारी के अनुसार भारी जाम की स्थिति है। वाहनों की लंबी कतार लगी है। लोगों को आने जाने में परेशानी हो रही है। बड़ी परेशानी डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी से भी सामने आने वाली है। सरकारी तेल कंपनियों ने फिर डीजल की कीमत में तगड़ी बढ़ोतरी कर दी है। पिछले चार दिनों में तीसरी बार डीजल की कीमत में बढ़ोतरी की गई है। हालांकि पेट्रोल की कीमत में फिलहाल कोई बदलाव नहीं किया गया है, लेकिन बड़ा बदलाव स्वास्थ्य क्षेत्र में हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की शुरुआत की है। आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन को अभी छह केंद्र शासित प्रदेशों में पायलट चरण में लागू किया जा रहा है। अब देश के हर नागरिक का अपना हेल्थ कार्ड होगा। इससे स्वास्थ्य सुविधाओं में काफी आसानी होगी। मगर उत्तर प्रदेश की राजनीति में ओवैसी की घुसपैठ आसान नहीं। वैसे आज उन्होंने गजब ऐलान किया है। असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि उत्तर प्रदेश में मुसलमानों की स्थिति किसी बारात की बैंड बाजा पार्टी जैसी हो गई है, जहां पहले उन्हें म्यूजिक बजाने के लिए कहा जाता है और बाद में उन्हें वेडिंग प्लेस के बाहर खड़ा कर दिया जाता है। लेकिन अब मुसलमान किसी बारात में बाजा नहीं बजाएंगे। मगर पश्चिम बंगाल में कांग्रेस की बैंड बजती जरूर नजर आ रही है। पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी की बेटी और कांग्रेस नेता शर्मिष्ठा मुखर्जी ने सक्रिय राजनीति से संन्यास की घोषणा कर दी है। वह मुखर्जी परिवार की आखिरी सदस्य है जिन्होंने कांग्रेस पार्टी से दूरी बना ली है।
देश के इन पांच बड़ी खबरों में आज राजनीतिक धार कुछ ज्यादा है, तो आइए इसे अब हम विस्तार से जानते हैं।
केंद्र के तीन कृषि कानूनों के विरोध में किसानों का भारत बंद आंदोलन शुरू है। उनकी योजना अलग अलग हाईवे पर चक्का जाम करने और रेलवे लाइन अवरुद्ध करने की है। प्रारंभिक चरण में किसानों ने पंजाब हरियाणा के बीच शंभू बॉर्डर को जाम कर दिया है। ओडिशा में सभी सरकारी और निजी दफ्तर, शिक्षण संस्थान और अन्य संस्थान बंद करा दिए गए हैं। उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में भारतीय किसान यूनियन के कार्यकर्ताओं ने छपार और रोहाना टोल पर जाम लगा दिया है। केरल में जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। इस बीच किसान नेता राकेश टिकैत ने भारत बंद को लेकर कहा कि कुछ भी सील नहीं किया गया है। एम्बुलेंस, डॉक्टरों सहित सभी आपातकालीन सुविधाएं जारी रहेंगी। उन्होंने कहा कि हमने कुछ सील नहीं किया, हम बस संदेश देना चाहते हैं। आंदोलन के दौरान किसान शाम चार बजे तक चक्का जाम रखेंगे और विरोध प्रदर्शन करेंगे। भारत बंद को कांग्रेस, लेफ्ट पार्टियां, आरजेडी, बीएसपी और एसपी सहित देश की लगभग हर विपक्षी पार्टी ने समर्थन देने का ऐलान पहले ही कर दिया है। दिल्ली ट्रैफिक पुलिस ने प्रदर्शन को ध्यान में रखते हुए गाजीपुर बॉर्डर पर वाहनों के आने जाने पर रोक लगा दी है। सरकारी तेल कंपनियों ने सोमवार को फिर डीजल की कीमत में तगड़ी बढ़ोतरी कर दी। देश भर में डीजल की कीमत में प्रति लीटर 25 पैसे तक की बढ़ोतरी की गई है। पिछले चार दिन में तीसरी बार डीजल की कीमत में बढ़ोतरी की है। हालांकि पेट्रोल की कीमत में फिलहाल कोई बदलाव नहीं किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चा तेल भले ही महंगा बिक रहा हो, लेकिन यहाँ सरकारी तेल कंपनियां उस हिसाब से कीमतों में बढ़ोतरी नहीं कर रही है। वैसे भी डीजल महंगा ईंधन होने के बावजूद भारत में यह पेट्रोल के मुकाबले सस्ता बिकता है। इस साल के शुरुआती महीनों के दौरान कुछ राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए थे। उस दौरान 41 दिनों तक डीजल के दाम में कोई फेरबदल नहीं हुआ था। इन दिनों पिछले 18 दिनों से इसके दाम में कोई फेरबदल नहीं हुआ था, लेकिन बीते 4 मई से इसकी कीमतें खूब बढ़ी, कभी लगातार तो कभी ठहर कर। बयालीस दिनों में ही पेट्रोल के दाम ग्यारह रुपए बावन पैसे रुपए प्रति लीटर महंगा हो गया है। हालांकि हरदीप सिंह पुरी के पेट्रोलियम मंत्री बनने के बाद बीते 18 जुलाई से इसके दाम स्थिर थे। रक्षाबंधन के दिन इसके दाम में महज 20 पैसे की कमी की गई थी। उसके दो दिन बाद भी 15 पैसे की कमी हुई है। उसके बाद 1 सितंबर और 5 सितंबर को इसके दाम फिर 15-15 पैसे घटे थे। डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी का असर आम लोगों पर सीधा पड़ेगा और महंगाई में तड़का। अब देश के हर नागरिक का अपना हेल्थ कार्ड होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की शुरुआत की। इसकी घोषणा पीएम मोदी ने पिछले साल अपने स्वतंत्रता दिवस के भाषण के दौरान की थी। आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन को अभी छह केंद्रित शासन प्रदेशों में पायलट चरण में लागू किया जा रहा है। ऐसा भी कहा जा रहा है कि ये मिशन इकोसिस्टम।
के लिए भी अहम साबित होगा और उसी तरह रोल प्ले करेगा जैसे भुगतान के क्षेत्र में यूपीआई ने किया है। इसके तहत देश के सभी लोगों को एक यूनिक आईडी कार्ड मिलेगा, जिसमें उनके स्वास्थ्य से जुड़ी सारी जानकारी होगी। इसका सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि अगर आप देश के किसी भी कोने में इलाज के लिए जाएंगे तो आपको कोई जांच रिपोर्ट या पर्ची आदि नहीं ले जानी होगी। आपकी सारी जानकारी हेल्थ कार्ड में मौजूद होगी। डॉक्टर सिर्फ आपकी आईडी से ये जान सकेंगे कि आपको पहले कौन सी बीमारी रही है और आपका कहाँ क्या इलाज हुआ है। इस मिशन का मकसद ये है कि हर शख्स की हेल्थ केयर सर्विस देने वाले संस्थानों तक पहुंचे और उसे आसान बनाया जाए। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने ट्वीट कर कहा, यह मिशन डिजिटल स्वास्थ्य परिस्थितिकी तंत्र को भीतर सूचना साझाकरण को सक्षम करने के लिए एक सहज ऑनलाइन मंच तैयार करेगा। नागरिक स्वास्थ्य सुविधाओं तक आसानी से पहुंच सकेंगे। ऑल इंडिया मजलिस ए इत्तेहादुल मुसलमीन के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि उत्तर प्रदेश में मुसलमानों की स्थिति किसी बारात की बैंड बाजा पार्टी जैसी हो गई है, जहां पहले उन्हें म्यूजिक बजाने के लिए कहा जाता है, बाद में उन्हें वेडिंग प्लेस के बाहर खड़ा कर दिया जाता है। लेकिन अब मुसलमान किसी बारात में बाजा नहीं बजाएंगे। उन्होंने कहा कि देश में हर जाति का एक नेता है, लेकिन मुसलमानों का कोई नेता नहीं है। खासकर उत्तर प्रदेश में मुसलमानों की आबादी उन्नीस फीसदी है, लेकिन यहाँ एक भी नेता नहीं है। उन्होंने आरोप लगाया कि चाहे मुसलमानों के सबसे ज्यादा वोट हासिल करने वाली समाजवादी पार्टी हो या फिर सामाजिक न्याय के लिए दलित मुस्लिम एकता की बात करने वाली बहुजन समाज पार्टी, किसी ने भी मुसलमानों को नेतृत्व नहीं दिया। इस बीच शिवसेना ने ओवैसी को बीजेपी का अंडरगारमेंट करार दिया है। अपने मुखपत्र सामना के माध्यम से शिवसेना ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी की सफल यात्रा के पर्दे के पीछे के सूत्रधार असदुद्दीन ओवैसी है। यही कारण है कि उनकी पार्टी अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन कर रही है। राज्य में जाति और धार्मिक दुश्मनी पैदा करने की पूरी तैयारी है। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने हैं। ओवैसी पहुंचे हैं, यह भड़काऊ भाषण दे रहे हैं, अपने निरंकुश समर्थकों को भड़काते हैं और फिर पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया जाता है। शिवसेना ने बीजेपी से पूछा कि क्या सत्ताधारी पार्टी की राजनीति बिना पाकिस्तान का नाम लिए आगे नहीं बढ़ सकती? पश्चिम बंगाल की राजनीति में कांग्रेस को एक और बड़ा झटका लगा है। पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी की बेटी और कांग्रेस नेता शर्मिष्ठा मुखर्जी ने सक्रिय राजनीति से संन्यास की घोषणा कर दी है। वह मुखर्जी परिवार की आखिरी सदस्य है जिन्होंने कांग्रेस पार्टी से दूरी बना ली है। हालांकि उन्होंने यह भी स्पष्ट किया कि वह कांग्रेस की प्राथमिक सदस्यता नहीं छोड़ रही है। शर्मिष्ठा ने लिखा है कि बहुत शुक्रिया, लेकिन मैं अब पॉलिटिशियन नहीं हूँ। मैंने राजनीति छोड़ दी है। मैं कांग्रेस की प्राथमिक सदस्य बनी रहूंगी, लेकिन अब सक्रिय राजनीति नहीं करूंगी। देश की सेवा कई तरीकों से की जा सकती है। बचपन से ही पर्याप्त सत्ता देखी है, मुझे यह लुभाता नहीं है। मैं एक शांतिपूर्ण जीवन जीना चाहती हूँ और ऐसी चीजें करना चाहती हूँ जो मेरे स्वभाव के अनुकूल हो। इसी साल जुलाई माह में शर्मिष्ठा के भाई और प्रणब मुखर्जी के बेटे अभिजीत मुखर्जी तृणमूल कांग्रेस में शामिल हो गए थे। इसके बाद पश्चिम बंगाल प्रदेश कांग्रेस कमेटी के महासचिव और प्रणब मुखर्जी की साली सुव्रा घोष भी अगस्त माह में टीएमसी में शामिल हो गई थी। साल 2014 में कांग्रेस ज्वाइन करने के बाद शर्मिष्ठा मुखर्जी सिर्फ साल 2015 का विधानसभा चुनाव लड़ी थी। इस चुनाव में वह आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी सौरभ भारद्वाज से हार गई थी।
पाकिस्तान की दुनिया भर में फजीहत हो रही है। इमरान खान के झूठ के बाद विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी की भत पीटी है। उनके लंदन आगमन पर पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर के कार्यकर्ताओं ने जमकर विरोध प्रदर्शन किया। शेम शेम पाकिस्तान के नारे भी लगाए और यूके सरकार से कुरैशी को तरजीह नहीं देने के लिए भी कहा गया। इसी बीच स्विट्जरलैंड के मतदाताओं ने बड़े बहुमत से समलैंगिक जोड़ों को विवाह की अनुमति देने का फैसला किया है। सभी 26 कैंटन या राज्यों में चौसठ दशमलव एक फीसदी मतदाताओं ने इसके पक्ष में मतदान किया। हालांकि इस फैसले को लेकर फिलहाल देश में दो फाड़ जैसी स्थिति है। राजनीतिक और व्यावसायिक खबरों के अलावा बड़ी खबर यह भी है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़ी साप्ताहिक पत्रिका पांचजन्य ने अब अमेरिका की ई कॉमर्स कंपनी अमेजॉन पर निशाना साधा है। लेख में लिखा है कि भारत पर 18वीं शताब्दी में कब्जा करने वाले ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो कुछ किया वही आज अमेजॉन की गतिविधियों में दिखाई देता है। इस आरोप से अलग महिलाओं को लेकर तालिबानी सोच को करारा थप्पड़ लगा है। इस्लामिक देश सऊदी अरब ने महिला सशक्तिकरण की तरफ एक और कदम बढ़ाते हुए सऊदी अरब की दो बड़ी मस्जिदों में करीब 600 प्रशिक्षित महिलाओं की तैनाती की है। सऊदी के प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के नेतृत्व में विजन 2030 के तहत कई क्षेत्र महिलाओं के लिए खोले गए हैं। दूसरी तरफ इमरान खान सरकार को लगातार जख्म दे रहे बलूच विद्रोहियों ने अब पाकिस्तान के संस्थापक मोहम्मद अली जिन्ना की मूर्ति को उड़ा दिया है। यह हमला पाकिस्तान के ग्वादर शहर में हुआ है, जहां चीन चाइना पाकिस्तान आर्थिक कॉरिडोर के तहत अरबों डॉलर का निवेश कर रहा है। आइए दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को अब विस्तार से जानते हैं।
पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी के लंदन आगमन पर पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर के कार्यकर्ताओं ने जमकर विरोध प्रदर्शन किया। कुरैशी के यूनाइटेड किंगडम के तीन दिवसीय आधिकारिक दौरे पर लंदन पहुंचने पर बलूच और सिंधी कार्यकर्ताओं के प्रदर्शन में कश्मीर के लोग भी शामिल हो गए। कुरैशी के पहुंचते ही National Equality Party Jammu Kashmir, Gilgit Baltistan और लद्दाख के सज्जाद राजा के नेतृत्व में कश्मीरी पाकिस्तानी उच्चायुक्त के आवास के सामने जमा हो गए। प्रदर्शनकारियों ने पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर में रह रहे कश्मीरियों के खिलाफ पाकिस्तानी अत्याचारों के खिलाफ नारे लगाए। उन्होंने मांग की कि उन लोगों के अपहरण और हत्या के लिए पाकिस्तान को जवाबदेह ठहराया जाना चाहिए, जो बुनियादी अधिकारों की मांग कर रहे हैं। विरोध कर रहे लोगों ने आरोप लगाया कि पाकिस्तानी सुरक्षा एजेंसी द्वारा उन्हें जबरन गायब कर दिया गया है। उन्होंने यह भी कहा कि कश्मीर और गिलगित बाल्टिस्तान के लोगों को बुनियादी राजनीतिक अधिकारों से वंचित किया गया है। उन्होंने शेम शेम पाकिस्तान के नारे भी लगाए और यूके सरकार से कुरैशी को तरजीह नहीं देने के लिए भी कहा।
स्विट्जरलैंड के मतदाताओं ने बड़े बहुमत से समलैंगिक जोड़ों को विवाह की अनुमति देने का फैसला किया है। सभी 26 कैंटन या राज्यों में चौंसठ दशमलव एक फीसदी मतदाताओं ने इसके पक्ष में मतदान किया। इस फैसले को लेकर फिलहाल देश में दो फाड़ जैसी स्थिति है। समर्थकों ने कहा कि इस कदम से समान लिंग वाले जोड़ों को विषम लैंगिक जोड़ों के समान कानूनी अधिकार मिल सकेंगे। इसमें उन्हें एक साथ मिलकर बच्चों को गोद लेने की अनुमति देना और समान लिंग वाले जीवन साथी के लिए नागरिकता की सुविधा प्रदान करना शामिल है। यह समलैंगिक जोड़ों को विनियमित शुक्राणु दान का उपयोग करने की भी अनुमति देगा। वहीं विरोधियों का मानना है कि साथ रहने के फैसले को पूर्ण शादी में बदलने के अधिकार से महिला एवं पुरुष के सम्मिलन पर आधारित परिवार की संरचना को धक्का पहुंचेगा। उनका मानना है कि बच्चों को एक पिता और एक मां की आवश्यकता होगी। बता दें कि स्विट्जरलैंड की आबादी पचासी लाख है। यह पारंपरिक रूप से रूढ़िवादी है और देश में 1990 से सभी महिलाओं को वोट देने का अधिकार दिया गया। इस देश ने 2007 से ही समान लिंग वाले लोगों को साथ रहने का अधिकार दिया है। इस कदम से और अधिकार मिलने की बात कही जा रही है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़ी साप्ताहिक पत्रिका पांचजन्य ने अब अमेरिका की ई कॉमर्स कंपनी अमेजन पर निशाना साधा है। इसने अमेजन को ईस्ट इंडिया कंपनी 2.0 करार देते हुए कहा कि कंपनी ने अनुकूल सरकारी नीतियों के लिए रिश्वत के तौर पर करोड़ों रुपए का भुगतान किया है। पांचजन्य ने अपनी पत्रिका के ताज़ा संस्करण में अमेजन पर लेख लिखते हुए उसकी कड़ी आलोचना की है। पांचजन्य ने ईस्ट इंडिया कंपनी 2.0 के नाम से अपने लेख लिखा है कि भारत पर 18वीं शताब्दी में कब्जा करने के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो कुछ किया, वही आज अमेजन की गतिविधियों में दिखाई देता है। पत्रिका का दावा है कि अमेजन भारतीय बाजार में अपना एकाधिकार स्थापित करना चाहता है और ऐसा करने के लिए ई कॉमर्स कंपनी ने भारतीय नागरिकों की आर्थिक, राजनीतिक और व्यक्तिगत आज़ादी पर कब्जा करने के लिए पहल करना शुरू कर दिया है। इसमें अमेजन के वीडियो मंच की भी कड़ी आलोचना करते हुए कहा गया कि वह अपने मंच पर ऐसी फिल्में और वेब सीरीज जारी कर रहा है जो भारतीय संस्कृति के विरुद्ध है। गौरतलब है कि ऐसी खबरें आई है कि अमेरिकी ई कॉमर्स दिग्गज भारत में अपने कानूनी प्रतिनिधियों द्वारा भुगतान की गई कथित रिश्वत की जांच कर रही है। तालिबान के शासन के बाद इस्लामिक देश अफगानिस्तान में महिलाओं के अधिकारों को खत्म कर दिया गया है। पढ़ने से लेकर उन्हें घर से बाहर निकलने तक में पाबंदियों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं दूसरी तरफ इस्लामिक देश सऊदी अरब ने महिला सशक्तिकरण की ऐसी मिसाल पेश की है जिसने विश्व के सामने उसकी छवि को बदल कर ही रख दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक महिला सशक्तिकरण की तरफ एक और कदम बढ़ाते हुए सऊदी अरब की दो बड़ी मस्जिदों में करीब 600 प्रशिक्षित महिलाओं की तैनाती की गई है। यहाँ महिला विकास मामलों के उपाध्यक्ष अल अनौद अल अबोद के नेतृत्व में 310 महिलाओं को रोजगार मिल रहा है। दोनों मस्जिदों में तैनात महिलाओं में से करीब 200 महिलाएं वैज्ञानिक, बौद्धिक काम कर रही है। वहीं बाकी की महिलाएं प्रशासनिक व सेवा कार्यों की जिम्मेदारी संभाल रही है।
इसी साल भी सऊदी अरब की दो मस्जिदों मक्का व मदीना में महिला सैनिकों की तैनाती की गई थी। खाकी वर्दी में तैनात महिलाएं इन मस्जिदों की सुरक्षा संभाल रही है। वहीं करीब सौ महिलाओं को काबा में आने वालों की सेवा के लिए तैनात किया गया था। बता दें कि सऊदी के प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के नेतृत्व में विजन 2030 के तहत कई क्षेत्र महिलाओं के लिए खोले गए हैं। इमरान खान सरकार को लगातार जख्म दे रहे बलूच विद्रोही ने अब पाकिस्तान के संस्थापक मोहम्मद अली जिन्ना की मूर्ति को उड़ा दिया है। बताया जा रहा है कि यह हमला पाकिस्तान के ग्वादर शहर में हुआ है, जहां चीन, चाइना, पाकिस्तान आर्थिक कॉरिडोर के तहत अरबों डॉलर का निवेश कर रहा है। प्रतिबंधित बलूच लिबरेशन फ्रंट ने इस बम हमले की जिम्मेदारी ली है। पाकिस्तानी अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक जिन्ना की इस मूर्ति को इस साल के शुरू में मरीन ड्राइव इलाके में लगाया गया था, जिसे सुरक्षित इलाका माना जाता है। आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि कुछ विद्रोहियों ने मूर्ति के नीचे बम लगा दिया था और बाद में उसे उड़ा दिया। बम इतना शक्तिशाली था कि जिन्ना की मूर्ति पूरी तरह से नष्ट हो गई। बम किस तरह का था, अभी इसका पता नहीं चल सका है। पाकिस्तानी सुरक्षा बल जिन्ना की मूर्ति को नष्ट करने वालों की तलाश कर रहे हैं। इससे पहले बलूच विद्रोहियों ने एक बम हमला करके पाकिस्तानी सेना के फ्रंटियर कोर के एक वाहन को उड़ा दिया। इसमें चार सुरक्षाकर्मी मारे गए हैं और दो अन्य घायल हो गए हैं।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए VKB NEWS के साथ। नमस्कार।